Hello friends, welcome to RJ classes. आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं MIDNIGHT'S CHILDREN by Salman Rushdie. Salman Rushdie के द्वारा लिखा हुआ उनका वर्क है MIDNIGHT'S CHILDREN। इसके क्वेश्चंस यहाँ पर लेकर आए हैं इस वीडियो में। और इसी तरीके से हम अपने चैनल पर लिटरेचर से रिलेटेड वीडियोस लेकर आते रहते हैं। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं लिटरेचर की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, when was Salman Rushdie born? Salman Rushdie का जन्म कहाँ हुआ, कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 1947 में। नेक्स्ट है, when was MIDNIGHT'S CHILDREN published? MIDNIGHT'S CHILDREN कब पब्लिश हुई थी? ये पब्लिश हुई थी 1981 में। नेक्स्ट है, the novel MIDNIGHT'S CHILDREN consist of. जो नोबल है MIDNIGHT'S CHILDREN, इसमें कितनी बुक्स हैं? इसमें थ्री बुक्स हैं, further divided into thirty chapters. Three books हैं जो थर्टी चैप्टर्स में डिवाइडेड हैं। नेक्स्ट है, who was the narrator of the MIDNIGHT'S CHILDREN? MIDNIGHT'S CHILDREN का नरेटर कौन है, स्टोरी कौन सुनाता है? तो वो है Saleem sinai. नेक्स्ट है, who is the listener of the story? और स्टोरी कौन सुन रहा है Saleem sinai की, जो MIDNIGHT'S CHILDREN की स्टोरी सुना रहा है, तो वो सुन रही है पद्मा मैंग्रोली। पद्मा मैंग्रोली जो कि सलीम की फियोन्सी है। नेक्स्ट है, when was Saleem Sinai born? Saleem Sinai का जन्म कब हुआ था? तो Saleem sinai का जन्म हुआ था फिफ्टींथ अगस्त 1947 में एट मिडनाइट, मिडनाइट पर। उस समय गवर्नमेंट ने ये घोषणा की थी कि जिन बच्चों का जन्म नाइनटीन फोर्टी यानी 15 अगस्त की मिडनाइट को होगा उसको पुरस्कृत किया जाएगा, उसको इनाम दिया जाएगा, कुछ ना कुछ प्राइज़ दिया जाएगा, गिफ्ट दिया जाएगा। Where was Salim born? Salim का जन्म कहाँ हुआ था? सलीम का जन्म हुआ था बॉम्बे में। In which nursing home was he born? वो किस नर्सिंग होम में उसका जन्म हुआ था? उसका जन्म हुआ था डॉक्टर नार्लिकर्स, डॉक्टर नार्लिकर का जो नर्सिंग होम था उसमें। नेक्स्ट है, when does the story of the novel begin? इस नोवेल की स्टोरी स्टार्ट कब होती है? ये होती है 1915 से, यानी कि Saleem sinai जब स्टोरी नैरेट करता है तो टाइम होता है 1915 का।
नेक्स्ट है when does the story of the novel end, और इस नोवेल की कहानी कहाँ ख़त्म हो, कब ख़त्म होती है? 1977। The story of MIDNIGHT'S CHILDREN covers the period of, जो स्टोरी है MIDNIGHT'S CHILDREN की तो इसमें जो पीरियड कवर किया गया है वो कवर किया गया है 62 इयर्स का पीरियड। नेक्स्ट है whose grandfather was doctor Adam Aziz. Doctor Adam Aziz किसके ग्रैंडफादर थे? Saleem sinai के। ये मैटरनल ग्रैंडफादर थे डॉक्टर आदम अजीज के, यानी कि नाना जी थे। नेक्स्ट है where does the story of MIDNIGHT'S CHILDREN begin. MIDNIGHT'S CHILDREN की स्टोरी जो स्टार्ट होती है वो कहाँ स्टार्ट होती है? वेयर डज, कहाँ स्टार्ट होती है? कश्मीर से। देखिए जो, अ, स्टोरी स्टार्ट होती है तो वो कश्मीर में स्टार्ट होती है। नेक्स्ट है who was Adam Aziz father. Adam Aziz के फादर कौन थे? अ ज्वेल मर्चेंट, वो एक ज्वेल मर्चेंट थे। Who was ताई? ताई कौन था? अ शिकारा ओनर, एक शिकारा ओनर था जो डल लेक में, अ, हाउस बोट चलाता था। Who was Tai Bibi? Tai Bibi कौन थी? अ प्रोस्टिट्यूट, एक प्रोस्टिट्यूट थी ताई बीबी। नेक्स्ट है where did doctor Aziz see the perforated sheet. Doctor Aziz ने परफोरेटेड शीट को कहाँ देखा था? परफोरेटेड शीट यानी कि एक शीट जिसमें, अ, होल होता है, तो उसको, अ, जो, अ, था इसमें, अ, नाम है इसका सुराखदार पर्दा जो कहते हैं कि जिसमें सुराख होता है, होल होता है, छेद होता है जिस पर्दे में, तो वो यहाँ परफोरेटेड शीट है। तो वो डॉक्टर अजीज़ ने कहाँ देखी थी? एट घानी साहिब, घानी साहिब के यहाँ। Who was ill at Ghani Sahib? Ghani Sahib के यहाँ कौन बीमार था? तो his daughter Naseem, घानी साहिब की डॉटर नसीम बीमार थी, जिन्हें देखने के लिए डॉक्टर अजीज गए थे। और क्योंकि उस समय, अ, इस तरीके से, अ, लड़कियों को किसी अजनबी के सामने नहीं लाया जाता था, तो जो ट्रीटमेंट वो करते थे तो वो सुराखदार पर्दे से करते थे। Where did doctor Aziz join his service? Doctor Aziz ने अपनी सर्विस कहाँ ज्वाइन की? अमृतसर में। On what issue doctor Aziz had a dispute with Naseem? किस इशू पर, किस बात पर डॉक्टर अजीज का नसीम के साथ झगड़ा हुआ था, डिस्प्यूट हुआ था, यानी कि वाद विवाद हुआ था, तो वो इशू था पर्दा, यानी कि, अ, नसीम को पर्दा करना था और डॉक्टर अजीज पर्दे के खिलाफ थे। डॉक्टर अजीज जब, नसीम का ट्रीटमेंट करने जाते थे घानी साहिब के यहाँ, तो इस तरीके से ट्रीटमेंट करते करते कई दिन बीत गए। उसके बाद आ, उनके फादर ने डिसाइड किया, नसीम के फादर ने, घानी साहिब ने, कि उन दोनों की मैरिज हो जाए अब। तो दोनों की मैरिज हो जाती है, यानी डॉक्टर अजीज़ की और नसीम की मैरिज हो जाती है। और नसीम क्योंकि कभी पर्दे से बाहर निकली नहीं थी तो उसे मतलब घर से बाहर भी निकलना होता था पर्दे में यानी कि बुरके में निकलना होता था। लेकिन डॉक्टर अजीज़ इसके ख़िलाफ़ थे और वो चाहते थे कि वो बिना पर्दे के ही रहे और नसीम को बिना पर्दे के बाहर निकलने में बहुत शर्म आती थी। Next day, what red stains were of on Doctor Aziz's dress? Doctor Aziz की ड्रेस पर किस चीज़ के रेड स्टेन्स थे, रेड धब्बे जो लगे हुए थे वो किस चीज़ के थे? तो वो थे मर्क्यूरोक्रोम के, क्योंकि वो ट्रीटमेंट कर रहे थे जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था वहाँ पर जो घायल थे उनका ट्रीटमेंट कर रहे थे, तो वो मर्क्यूरोक्रोम के जो धब्बे थे वो उनके ड्रेस पर लग गए थे। और जब वो घर लौट कर आए थे तो नसीम डर गई थी ये देखकर कि वो ब्लड के स्टेन समझी थी कि ब्लड स्टेन है, लेकिन डॉक्टर अजीज़ ने कहा नहीं, वो मर्क्यूरोक्रोम है। Next day, on which date Dyer killed people in Jallianwala Bagh? किस डेट को डायर ने जलियांवाला बाग में लोगों को मारा था? तो वो डेट थी thirteen April 1919। Next day, how many policeman Dyer had at Jallianwala Bagh? Jallianwala Bagh में डायर कितने पुलिसमैन लेकर गया था? तो वो 50 पुलिसमैन थे। How many rounds did they fire on innocent people? और निर्दोष लोगों पर उन्होंने कितने राउंड फायर किए थे? तो उन्होंने 1650 राउंड फायर किए थे। नेक्स्ट है, when did the boatman Tai die? जो बोटमैन ताई था उसकी डेथ कब हुई? 1947 में। Who was the founder chairman of Free Islam Movement? Free Islam Movement का फाउंडर चेयरमैन कौन था? Mian Abdullah. What was Mian Abdullah's popular name? Mian Abdullah का पॉपुलर नेम क्या था? The humming bird. Next day, how did Mian Abdullah die? Mian Abdullah की डेथ कैसे हुई? He was killed, उन्हें मार दिया गया था क्योंकि वो पार्टीशन के खिलाफ थे, वो नहीं चाहते थे कि पार्टीशन हो, इसके वो खिलाफ थे, इसलिए कुछ लोग उनके यहाँ आए, उनके घर पर लगभग छः लोग आए थे जिन्होंने उनको पकड़कर उन्हें मार दिया था। Why was Mian Abdullah killed? उन्हें क्यों मार दिया गया था? ही अपोज्ड पार्टीशन, क्योंकि उन्हें, उन्होंने पार्टीशन का विरोध किया था। Who was with Mian Abdullah when he was killed? और जब मियाँ अब्दुल्ला को मार दिया गया था तो उनके साथ कौन था? नादिर खान था। यानी कि मियाँ अब्दुल्ला को जब मार दिया गया था उस समय नादिर खान भी उनके साथ था। तो नादिर खान को आ, लोगों ने पकड़ रखा था और इसी इस समय इसी दौरान मियाँ अब्दुल्ला को मार दिया था। Where did Nadir Khan take shelter? Nadir Khan ने कहाँ पर शरण ली? At doctor Aziz, doctor Aziz के यहाँ। Where did doctor Aziz hide Nadir Khan? Doctor Aziz ने नादिर खान को कहाँ छिपाया? The underground cell, underground cell में, यानी कि कोठरी में जो अंडरग्राउंड थी बेसमेंट, उसमें छिपाया। Who fell in love with Nadir Khan? Nadir Khan से आ, प्यार कौन करने लगी? मुमताज। मुमताज जो कि डॉक्टर अजीज की सेकेंड नंबर की बेटी थी, जो आ, जिसका जो कॉम्प्लेक्शन था वो फेयर नहीं था, डल था। Who had affair with Ahmad Sinai the leather merchant? Ahmad Sinai जो कि लेदर मर्चेंट था उसके साथ किसका अफेयर था? आलिया का। आलिया जो कि डॉक्टर अजीज की फर्स्ट नंबर की बेटी थी, सबसे बड़ी बेटी थी, उसका अफेयर था अहमद सिनाई के साथ में। Whose lover was Major Zulfikar? Major Zulfikar किसका लवर था? एमराल्ड का। एमराल्ड जो थी वो doctor Whose lover was Major Zulfikar? Major Zulfikar किसका लवर था? एमराल्ड का। एमराल्ड एमराल्ड डॉक्टर अजीज की तीसरे नंबर की बेटी थी, यानी कि सबसे छोटी बेटी थी। Who was Mumtaz second husband? Mumtaz का सेकंड हस्बैंड कौन था? अहमद सिनाई। अहमद सिनाई मुमताज का सेकंड हस्बैंड था। यानी कि मुमताज पहले नादिर खान से प्रेम करती थी और उसकी शादी भी हो गई थी नादिर खान के साथ। दो साल आ, उनकी मैरिज को हुए, उसके बाद नादिर खान मुमताज़ को छोड़कर चला गया था। उसके बाद अहमद सिनाई ने मुमताज़ से शादी कर ली थी। अहमद सिनाई जो कि मुमताज़ की बड़ी बहन आलिया के साथ उसका अफेयर था, लेकिन मैरिज मुमताज़ की और अहमद सिनाई की हो जाती है। What new name was given to Mumtaz? Mumtaz को क्या नया नया नाम दिया गया था? अमीना सिनाई। यानी कि मुमताज़ का नया नाम अमीना सिनाई हो गया। अब वो अमीना के नाम से फेमस हो गई।
यानी कि सब उसको अमीना के नाम से बुलाने लगे। Whose life did Amina save in Delhi? Amina ने दिल्ली में किसकी लाइफ सेव की? लिफाफा दास की। अब आगे आपको अमीना के नाम से ही नोवेल में स्टोरी मिलेगी, क्योंकि अमीना के नाम, नाम उसका मुमताज का अमीना पड़ गया था। तो दिल्ली में उसने किसकी लाइफ सेव की थी? लिफाफा दास की। लिफाफा दास जो कि बचकर भाग रहा था और जैसे ही वो एक घर में छिपने को हुआ तो अमीना ने गेट खोल दिया था और वो वहाँ पर छिप गया था। अमीना ने उसे बचा लिया था। Who was Lifafa Das's cousin and astrologer? Lifafa Das का कजिन कौन था जो कि एस्ट्रोलॉजर था? राम राम सेठ। राम राम सेठ लिफाफा दास का कजिन था और वो एस्ट्रोलॉजी भी करता था। तो लिफाफा दास अमीना को राम राम सेठ के पास ले गए थे। अ, उस समय अमीना प्रेग्नेंट थी और राम राम सेठ के पास जब वो उसे ले गए थे तो राम राम सेठ ने उसको देखकर, अ, भविष्यवाणी की थी उसके, अ, सन के बारे में कि उसका सन होगा और वो, अ, इस तरीके का होगा, मतलब काफ़ी लंबी भविष्यवाणी उन्होंने की थी। जि-, अ, इतनी तो लंबी उन्होंने कभी नहीं की थी, तो लोगों को लगा शायद उनकी तबीयत ख़राब हो गई है। Who brought up Salim as second mother? Salim को सेकंड मदर के रूप में किसने पाला? मैरी पेरेरा ने। Where did Ahmad Sinai live in Bombay? Bombay में अहमद सिनाई कहाँ रहता था? Metwolds estate. Who dislikes children in spite of being a doctor? बच्चों को कौन नापसंद करता था in spite of being a doctor, यानी कि डॉक्टर होने के बाद बावजूद भी वो बच्चों को डिसलाइक करता था, जबकि वो गायनो डॉक्टर था और फिर भी वो बच्चों को डिसलाइक करता था। वो था डॉक्टर नार्लिकर, जिनके, अ, नर्सिंग होम में सलीम का जन्म हुआ था। Who was the snake doctor? Snake doctor कौन था? यानी कि जो स्नेक का जो वेनम होता है उसकी जानकारी रखते थे डॉक्टर, उसके, अ, अ, जो, अ, स्नेक वेनम होता है, स्नेक का जो विष होता है उसके बारे में जानकारी रखते थे, दवाइयाँ वगैरह बनाते थे। तो वो स्नेक डॉक्टर कौन थे? अ, doctor Shapshekar. Alia, Mumtaz, Emerald are together known as. तीनों को टुगेदर एक साथ किस नाम से जाना जाता था? तो इन्हें तीन बत्ती के नाम से जाना जाता था, यानी कि थ्री ब्राइट लाइट्स। नेक्स्ट है who is Wee Willie Winkie? Wee Willie Winkie कौन है? एन अकॉर्डियोनिस्ट, ये एक अकॉर्डियोनिस्ट है, एंड एंटरटेनर, एंटरटेनर भी है जो पार्टीज में एंटरटेनिंग का काम करता है। Shiva's non biological father, Shiva का नॉन बायोलॉजिकल फादर है, एंड वनीताज हस्बैंड, और वनीता का हस्बैंड है। यानी कि वी विली विंकी वनीता का हस्बैंड है, लेकिन शिवा का नॉन बायोलॉजिकल फादर है। यहाँ पर वी विली विंकी का सन शिवा दिखाया गया है कि शिवा उसका बेटा है, लेकिन वो शिवा उसका नॉन बायोलॉजिकल सन है, यानी कि बायोलॉजिकल सन नहीं है वी विली विंकी का।
Who is Vanita? Vanita कौन है? Salim's biological mother. ये सलीम की बायोलॉजिकल मदर है वनीता। वनीता जो कि वी विली विंकी की वाइफ है, लेकिन ये बायोलॉजिकल मदर है सलीम की। ये किस तरीके से है कि जो मैटवोल्ट स्टेट में जहाँ पर अहमद सिनाई रह रहे हैं, तो मैटवोल्ट स्टेट में जो विलियम मैट मैटवोल्ट जो रहता था, उसने एक बार वी विली विंकी को बुलाया था उसकी वाइफ वनीता के साथ में एंटरटेनिंग के लिए। वनीता डांसर थी और उसने क्या किया था, मैटवोल्ट ने वनीता को सीड्यूस किया था। और जो हॉस्पिटल में जब ये बच्चे हुए थे, तो जब सलीम का जन्म हुआ था उसी समय शिवा का जन्म भी हुआ था। तो सलीम को और शिवा को एक्सचेंज कर दिया गया था, यानी कि सलीम जो था वनीता का बेटा था जो एक्सचेंज होके अमीना सिनाई के पास पहुंच गया था, और शिवा जो है वो अमीना का सन था जो एक्सचेंज होकर वनीता के पास पहुंच गया था, यानी कि एक्सचेंज हॉस्पिटल में कर दिए गए थे। तो सलीम की बायोलॉजिकल मदर है वनीता, लेकिन बी विली विंकी बायोलॉजिकल फादर नहीं है, बायोलॉजिकल फादर है मैटवोल्ट जिसने वनीता को सीड्यूस किया था। Who is William Mattwald? William Mattwald कौन है? Salim's biological father, Salim का बायोलॉजिकल फादर है। Who pleads for Ahmad Sinai in the case against freezing of his accounts? Ahmad Sinai का जो अकाउंट था वो फ्रीज हो कर दिया गया था, तो उसके लिए केस कौन लड़ रहा था अहमद सिनाई की तरफ से? Ismail Ibrahim. What becomes the source of Amina's income? Amina की इनकम का सोर्स क्या बन गया? हॉर्स रेस। यानी कि जब अहमद सिनाई का अकाउंट फ्रीज हो गया था, उनके फाइनेंशियल कंडीशन अब ठीक नहीं चल रही थी, तो अमीना ने हॉर्स रेस में पैसा लगाना शुरू कर दिया और वो जीतती चली गई। Who is Hanif? Hanif कौन है? अमीना का ब्रदर, अमीना's ब्रदर, अमीना का भाई है हनीफ। तो यहाँ अमीना ये तीन बहनें थीं, दो भाई थे। और यहाँ ये 50 क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में हमने कवर किए हैं MIDNIGHT'S CHILDREN के। आ, आगे के क्वेश्चंस आपको आगे की वीडियो में मिल जाएंगे, क्वेश्चंस और भी हैं इसमें आगे। तो इस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चंस के कवर किए हैं क्योंकि आ, एक वीडियो में पॉसिबल नहीं है सभी क्वेश्चंस कवर करना। तो 50 क्वेश्चंस यहाँ देख लीजिए आप, और इसके आगे के क्वेश्चन आपको अगली वीडियो में मिल जाएंगे। इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करने से क्या होगा, नेक्स्ट वीडियो जब हम अपलोड करेंगे तो तुरंत नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। Thank you.